हाय एवरीवन दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Diploma ITI Dose पर। दोस्तों IOCL Indian Oil Corporation Limited refinery division में अभी में जो रिसेंट में जो शॉर्ट लिस्टेड लिस्ट आया है फॉर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी कि जो भी जिस जिस कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्टेड लिस्ट में नाम है, सबसे पहले उनको मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेसन। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है टोटल क्या क्या लगने वाला है और क्या क्या आपको लेकर जाना है। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है। जो भी जिस कैंडिडेट का रिजल्ट अभी पब्लिश हो चुका है उनके लिए भी, और जिस कैंडिडेट का भी रिजल्ट पब्लिश नहीं हुआ है उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। यहाँ पे जैसे यहाँ पे देख सकते हैं IOCL का ऑफिशियल साइट पर मैं विजिटेड हूँ और यहाँ पे फाइनली दो रिफाइनरी का रिजल्ट पब्लिश हो चुका है कम्प्लीटली। यहाँ पे पारादीप रिफाइनरी और जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे पानीपत रिफाइनरी का रिजल्ट पब्लिश हो चुका है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, किसी को नेसेसरी है, आवश्यकता है तो आपको जाकर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से क्लिक करेंगे, डायरेक्टली इस पेज पे आप विजिट कर जाएंगे। चलिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट रहने वाला है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। तो चलिए यहाँ पे ये लिस्ट जैसे डाउनलोड करेंगे, इसी लिस्ट में टोटल आप लोगों को मेंशन कर दिया गया है। तो चलिए मैं अब डाउनलोड करके दिखाना चाहूँगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें मेंशन किया गया है। फाइनली दोस्तों पारादीप रिफाइनरी रिजल्ट पीडीएफ को डाउनलोड कर लिया गया है। यहाँ पे जैसे नीचे आएंगे यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अलग अलग यहाँ पे डिसिप्लिन मेंशन किया गया, अलग अलग डिसिप्लिन के अकॉर्डिंग उनका डेट भी रखा गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो जैसे नीचे आएंगे एक बार जिस भी कैंडिडेट का इसमें रोल नंबर मेंशन किया गया है सबसे पहले उनको मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेसन। और जैसे नीचे आएंगे तो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पारादीप रिफाइनरी हो या कोई भी रिफाइनरी हो, सभी रिफाइनरी के लिए एक ही इंस्ट्रक्शन होता है, एक ही इंपॉर्टेंट जो भी होता है टर्म एंड कंडीशन सभी के लिए एक ही रूल उसमें लगने वाला है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। जो भी डॉक्यूमेंट लगता है टोटली एक एक रिफाइनरी में जो लगेगा वो सभी में लगता है। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं फाइनली दोस्तों फर्स्ट पॉइंट, सेकेंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें ये बताया गया है थर्ड पॉइंट में कि जिस भी कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम और रोल नंबर होगा उसी कैंडिडेट का फाइनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, लेकिन अभी जो जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटली यहाँ से स्टार्ट होता है। देखिए सबसे पहले मैं बता दूं कि सभी कैंडिडेट को जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, सर्टिफिकेट है, पहले तो सबसे पहले आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेकर जाना पड़ेगा। ए टू जेड जितने भी आपके पास है। अभी मैं आपको जैसे नीचे आएंगे तो लिस्ट में टोटली आपको काउंट कराऊंगा। उसके बाद से पांच कलर फ़ोटो लेना है। उसके बाद से वन सेट आप लोगों को सभी डॉक्यूमेंट का फोटोकॉपी यानी जीरोक्स रहना चाहिए वन सेट में और सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, सभी फोटोकॉपी पे सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए कैंडिडेट का। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख देख सकते हैं यहाँ पे टोटली यहाँ पे आपको लिस्ट बनाकर दिखा दिया गया है कि क्या क्या आपको लेकर वहाँ पे जाना है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के एक दौरान क्या मैंडेटरी रहेगा। यहाँ पे देख सकते हैं टेंथ पास का सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसके बाद से क्लास बारह का मार्कशीट होना चाहिए। जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे भी क्लास बारह का सर्टिफिकेट होना चाहिए। यहाँ पे बी में मेंशन किया गया है कि यदि आपके पास आईटीआई है या क्लास बारह के बाद आप आईटीआई के हैं या ग्रेजुएशन है, आप डिप्लोमा है, जो भी आपके पास जिस बेस पे आपने अप्लाई किया है अप्रेंटिसशिप के लिए, उसका यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्कशीट होना चाहिए। और जैसे नीचे आएंगे सी नंबर ऑप्शन में तो यहाँ पे उन्होंने सर्टिफिकेट मंगाया, तो दोनों आपको लेकर जाना है, मार्कशीट और सर्टिफिकेट। जैसे नीचे आएंगे तो जो भी डी में मेंशन किया गया है यहाँ पे कन्वर्जेशन कंजर्वेशन सर्टिफिकेट लेना चाहिए। कन्वर्जन सर्टिफिकेट जो भी सी जी पी ए जिसका होता है या ओ जी पी ए होता है वो, वो समझते होंगे, आपको कन्वर्जन सर्टिफिकेट लेकर जाना है। ई नंबर की बात करें तो certificate mention the date of the publication, सबसे पहले ये इंपॉर्टेंट काफ़ी ज़्यादा है। मैं बताना चाहूँगा कि यदि आप डिप्लोमा है, सेमेस्टर वाइज आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ है, कोर्स कंप्लीट हुआ है, तो जो आप लोग जिस जैसे सेमेस्टर वाइज फोर्थ सेमेस्टर हो, सेकेंड सेमेस्टर हो, वो जो नेट कॉपी होती है उस पर आप लोगों को जिस कॉलेज से आप पास आउट हैं उसी कॉलेज जाकर आपको सेल्फ अटेस्टेड कराना होगा बाई प्रिंसिपल। यानी कि आप समझ गए होंगे कि कॉलेज का मुहर रहना चाहिए और प्रिंसिपल का साइन होना चाहिए, जो सेमेस्टर वाले कैंडिडेट हैं और नेट कॉपी जिनके पास होगा। तो फाइनली नहीं होगा तो आप लोगों को जो है कि ऐसा नहीं है कि आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, लेकिन आप लोगों को फर्दर आपको नेक्स्ट टाइम दिया जाएगा। लेकिन आप लोगों को बहुत ही मैंडेटरी है नेट कॉपी पे आपको प्रिंसिपल का मोहर और सेल्फ उनका प्रिंसिपल का टेस्टेड होना चाहिए, साइन वगैरह होना चाहिए, तभी मान्य होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्टिफिकेट में डेट ऑफ पब्लिकेशन, तो वही टोटल है कि मतलब वो लोग के लिए क्लेरिफिकेशन देंगे कि हाँ हमारे कैंडिडेट हमारे कॉलेज से कैंडिडेट पास आउट हुए हैं और पास आउट का डेट वहाँ पे मेंशन कर देंगे। जो भी कैंडिडेट हैं यहाँ पे S C S T certificate होना चाहिए, ओ बी सी वाले कैंडिडेट हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का होना चाहिए और लेटेस्ट होना चाहिए। ये था important S C S T O B C वाले कैंडिडेट के लिए। जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि जो भी पोस्ट कोड 111 वाले कैंडिडेट हैं उनके पास होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें बता दिया गया है कि फाइनली उनके पास स्किल सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो भी पोस्ट कोड 111 वाले कैंडिडेट अप्लाई किए हैं अप्रेंटिसशिप के लिए। यहाँ पे एच नंबर की बात करें, the candidate are advise to bring proof of regular यानी फुल टाइम, वही यहाँ पे रेगुलर कोर्स होना चाहिए आपका या फुल टाइम, बात एक ही होता है। तो एक बार आप अटेस्ट करा लेंगे अपने सर्टिफिकेट को, कॉपी को, तो टोटली आपको क्लेरिफिकेशन वहाँ पे हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। यहाँ पे सिक्स नंबर की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये भी बताया गया कि any of the certificate as a specify, यानी कहा जा रहा है कोई अदर आपके पास सर्टिफिकेट है तो लेकर आना है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, केवल जिस बेस पे आप फॉर्म फिलअप किए हैं, जैसे डिप्लोमा है तो डिप्लोमा का ही सर्टिफिकेट दिखाना है हायर क्वालिफिकेशन में, आईटीआई है तो केवल आईटीआई ही सर्टिफिकेट वहाँ पे दिखाना है। यहाँ पे जैसे नीचे आएंगे, यहाँ पे सिक्स नंबर में बताया जा रहा है कि कैंडिडेट के द्वारा कोई भी गलती पाया जाता है, कोई भी इंफॉर्मेशन गलती पाया जाता है तो उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यानी उनको कैंसिल कर दिया जाएगा। सेवन नंबर की बात किया जाए तो ओबीसी वाले जितने भी कैंडिडेट हैं उनको लेटेस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट रहेगा तभी उनको रिजर्वेशन मिलेगा। जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे एट नंबर में यहाँ देखने को आपको मिलेगा कि जो भी एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी वाले कैंडिडेट हैं उनको टी ए मिलने वाला है, यानी ट्रैवलिंग अलाउंसेस मिलने वाला है, उनका टोटल सेकेंड क्लास का फेयर दिया जाएगा, वहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया है कि जो भी कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जा रहे हैं उनको दो से तीन दिन वहाँ पे स्टे यानी ठहरना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा, तभी आप लोगों का मेडिकल टोटली कंप्लीट हो पाएगा। तो फाइनली सभी ये हर साल का होता है, जो भी कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप कर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाएंगे, जितने भी कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्टेड लिस्ट में नाम है उनको आप लोगों को खर्चा पानी जो भी होता है दो से तीन इतना दिन मान लीजिएगा कि दो तीन आपको दो से तीन दिन लग जाएगा मेडिकल कंप्लीट होने में। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आपको कुछ मनी लेकर जाना है, क्योंकि रिफाइनरी हॉस्पिटल में कुछ ऐसी जांचें होती है नहीं हो पाता है तो उनको बाहर से कराया जाता है, और जो, जो भी जांच, जांच कराया जाता है बाहर से उन्हीं का पैसा लगता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कितना पैसा लगता है with fact and with experience के साथ। तो आपको मेडिकल में टोटली तीन हज़ार यानी अट्ठाईस सौ रुपया भी लगता है, लेकिन आपको तीन हज़ार लेकर जाना है। तो तीन हज़ार ये फाइनली आपको, आपको वन मंथ कंप्लीट जैसे करेंगे आप अपना अप्रेंटिसशिप, आपको फाइनली ये रिफंड कर दिया जाएगा। जो भी आपको मेडिकल में लगने वाला है पैसा वो आपको रिफंड कर दिया जाता है। तो मिनिमम आप थ्री थाउजेंड लेकर जाइएगा, ऊपर से अपना खर्चा आपको लेकर जाना है। ये था इम्पोर्टेंट रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। और भी कोई डाउट होता है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए या टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाइए, वहाँ पे काफ़ी कैंडिडेट सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं, वहाँ से कोई भी डाउट होता है तो मुझसे या उनसे किसी भी से पूछ सकते हैं। तो ये था कुछ important information regarding document verification. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट, अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।